लोग सुभा चुमाओं में आप कुछी दिन बाकी रह गए हैं साथ चरण में होने वाले आम चुनाव की तहट पहले चरण के लिए उन्हें से एप्रिल को मद्दान होगा इसके मद्दे नज़र राजनीतिक दलों ने कवर कसली है साथी बयान बाजी का दोर भी जारी है बीजेपी के राश्ट्री या देक्ष जेपी नड़ा ने घोशना पत्र को लेकर कॉंग्रेस को खेरा है उन्हेंने का रहा कि कॉंग्रेस पार्टी को जनता ने बार बार लकारा है लेकिन इसके बावजूद कॉंग्रेस तुष्टी करण की राजनीती पर अमादा है मैंने कॉंग्रेस के गोशना पत्र को देखा तो मुझे आश्चर हुआ यह कॉंग्रेस का खोशना पत्र है यह मुसलिम लीग का गोशना पत्र है जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षन की बात कही थी आज उसी बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है आज अलप संख्यकों की जुसतर प्रकारत धर्म के आधार पर आरक्षन की बात की गई है कॉंग्रेस को यस पश्ट करना पड़ेगा साथी क्या कुछ कहा यह सुनते हैं। और सत्ता को हक्याने के लिए कहा तक कॉंग्रेस पार्टी जा सकती है इसका अंदाजा नहीं लगाए जा सकता है। जिस मुस्लिम लीग ने 1929 में धर्म के आधार पर आरक्षन की बात कही थी आज उसी बात को कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है। यानि सत्ता की लुलुत्ता में सत्ता के लालच में देश को कहा पहुंचाएगी कॉंग्रेस पार्टी इसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। आज माइनौरिटी के लिए जिस तरीके से धर्म के आधार पर आरक्षन की बात हो रही है और जो पचास प्रतिशत से अधिक आरक्षन की बात है वो किसके लिए आरक्षन करने की बात कर रही है। कॉंग्रेस पार्टी को ये स्पष्ट करना पड़ेगा। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ। देश भूलना जाए। यूपिये की सरकार में इन्होंने एक ऐसा कानून बहुसंख्यक समाज के खिलाफ बनाया था जो पार्लिमेंट से पास नहीं हो सका। लेकिन कॉंग्रेस पार्टी की मंसा साथ हुई थी ये मेजॉरिटिजम के खिलाफ जिस तरीके की रन्नीती और राजनीती कर रहे हैं और तुष्टिकंड की राजनीती कर रहे हैं देश ने इनको माफ नहीं किया है और आगे भी माफ नहीं करेगी। ये चाहते हैं कि देश भढ़ जाए लेकि जिलूस में कॉंग्रेस पार्टी के जंडे क्यों गायब हो गए यह तुष्टी करण की राजदीती कहां तक जाएगी सिर्फ मुस्लिम लीग को भाय ना इस कारण से कॉंग्रेस पार्टी अपने जंडे तक को हटा दे यह देश बांटने की जो चाल है और तुष्टी करण के आगे जो घुटने टेकने का इनका रवया है इसको देश माफ नहीं करने वाला है कॉंग्रेस को अपने घोशना पत्र के अंदर जिस तरीके से दुष्टी करण के बारे में उन्होंने कहा है और जिस तरीके से उन्होंने आरक्षन के बारे में कहा है उसका स्पश्टी करण देना पादेगा, देश जन को बताना पड़ेगा कि देश में इस तरीके की राजनीती जो सत्ता के लोलुपता में आप एक समाज को बाटने का प्रयास कर रहे हो उसको देश कर दाति मात नीग करेगा, कॉंग्रिस को इसका जवाब देना पड़ेगा